सभी दोस्तों को नमस्कार, गुड मॉर्निंग। साथियों, आज हम जो बात करने वाले हैं ये हमारी शिक्षण अभिरुचि teaching aptitude, ये जो हम तैयारी कर रहे हैं ये कर रहे हैं हम BSTC और PTET के लिए। तो जो भी मेरे साथीगण हैं, मित्र हैं, जो PTET का एग्ज़ाम अभी आने वाला है और BSTC का एग्ज़ाम तो तारीख फिक्स हो गई, इसको आप सभी को पता है, बहुत नज़दीक है, सिर पे है एग्ज़ाम, तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। और जो भी मेरे PTET के जो साथीगण हैं ये बिल्कुल भी मजाक में मत ले और बिल्कुल अच्छे से पढ़ाई कर दो। जैसा भी आपको जैसे सोर्स मिल रहे हैं, जहाँ से बुक्स है, कई यूट्यूब चैनल हैं और इस चैनल से भी तैयारी कर रहे हो, तो जहाँ से भी आप पढ़ रहे हो आपको अच्छा सोर्स मिल रहा है वहाँ से पढ़ाई करें। आप इधर उधर फोकट की बातें ना करें और अपना समय इधर उधर व्यतीत ना करें। देखो अभी पढ़ाई कर लो तो दो साल आपके बहुत आराम से अच्छे से गुजर जाएंगे, क्यों क्योंकि जैसे नंबर आएंगे वैसे ही कॉलेज मिलेगा। तो चलिए साथियों स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न मैं स्क्रीन पर लेकर आता हूँ। बहुत अच्छे प्रश्न है, ठीक ठाक प्रश्न है, आप आराम से उत्तर दे दोगे, कोई इतना जटिल प्रश्न भी नहीं है। जैसे आपके बोल्ड प्रश्न बनाता है वैसे प्रश्न है, ज़्यादा कोई कठिन भी नहीं है और ठीक ठाक प्रश्न है। तो पहला प्रश्न स्क्रीन पर सबको दिखाई दे रहा होगा, मैंने पेश कर दिया है, इसका उत्तर देना है आपको। देखो प्रश्न ये पूछना चाहता है साहब आपसे कि प्रश्न ये पूछना चाहता है आपसे, अध्यापक हैं, अध्यापक की बात करें तो थोड़ा मैं कलर चेंज कर दूं दोस्तों, इसका क्या है कि यहाँ पे सूट नहीं आ रहा, ये कलर ठीक रहेगा यहाँ पे। तो देखो अध्यापक की बात कर रहा है, ये अध्यापक के लिए सबसे मूल्यवान है। अध्यापक के लिए सबसे मूल्यवान क्या है ये आपको बताना है, तो जल्दी से बताइए मुझे कमेंट करके। पहला ऑप्शन है देखो उसकी नौकरी, उसकी गरिमा और मर्यादा, छात्रों का विश्वास और उसकी शिक्षण के प्रति आस्था है। तो साथियों इसका करेक्ट आंसर देखो, नेगेटिव चीज़ को सबसे पहले काट रहा है तो इसमें नेगेटिव चीज़ क्या है, उसकी नौकरी। तो साथियों अध्यापक के लिए, अध्यापक है, अध्यापक के लिए सबसे मूल्यवान ध्यान देना उसकी नौकरी। देखो अध्यापक के लिए अगर नेगेटिव पॉइंट के रूप में तो अध्यापक के लिए उसकी नौकरी है, क्योंकि वो तो नौकरी के लिए तो बेचारा पढ़ाने आ रहा है वहाँ पे। अगर आप उसको नौकरी नहीं है तो फिर वो क्यों आएगा स्कूल में। लेकिन ध्यान देना ये नेगेटिव पॉइंट होते हैं ऐसे, आप हम हमें तो सही लग रहा है, देखो हम सबको सही लग रहा है ये पॉइंट, भाई उसकी नौकरी तो उसके लिए मूल्यवान है, जब नौकरी करने के लिए तो स्कूल में आ रहा है। लेकिन ध्यान देना साथियों अगर हम इसको उच्च स्तर से देखो, ये हमें नहीं सोचना है, हमें पॉजिटिव हमेशा सकारात्मक रहना है, तो ये ऑप्शन नहीं आएगा, ये नेगेटिव ऑप्शन है। उसकी नौकरी उसके लिए मूल्यवान नहीं है, उसकी गरिमा और उसकी मर्यादा ये भी उसके लिए क्या है, ये तो मतलब कम है, देखो सौ परसेंट नहीं है ये। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा छात्रों का विश्वास। एक बार अगर छात्रों का विश्वास टूट जाता है ना तो ये ये मान के चलो कि उस छात्र मतलब वो छात्र है ना, वो उस अध्यापक को कभी सम्मान नहीं देगा, ये हमेशा वो उनकी नज़रों से गिरा हुआ ही रहेगा, मतलब कि। तो इसलिए ध्यान देना अध्यापक के लिए सबसे मूल्यवान चीज़ होती है छात्रों का विश्वास। और आपको ये ऑप्शन तीन नंबर देगा, ध्यान देना ये ऑप्शन आपको क्या देगा, तीन नंबर देगा। बाकी ये ऑप्शन आपको दो नंबर दे देगा, ये ऑप्शन आपको एक नंबर दे देगा।
उसकी शिक्षण के प्रति आस्था, देखो शिक्षण के प्रति आस्था भी होनी चाहिए। अब मैं चलना चाहूँगा दूसरे प्रश्न की ओर, इसका सभी जने स्क्रीनशॉट ले लेंगे। जो भी मेरे PTET के साथीगण हैं वो आराम से तैयारी करते रहिए और अपनी तैयारी को बहुत ही दृढ़ बना ले, ताकि मतलब साढ़े चार सौ से भी ऊपर ऊपर नंबर लेके आ जाए इस बार। तो हर बार क्या होता है, देखो हर बार तो हम तैयारी करते हैं, जैसे भी नंबर आते हैं कॉलेज मिल जाता है, लेकिन इस बार हम तैयारी को इतना, क्योंकि हमें समय बहुत मिल गया है, तो तैयारी को इतना अच्छी कर ले कि हमारे घर के पड़ोस में पड़ोस वाला कॉलेज में मिले सबसे पहले, जो घर के पड़ोस में है वही कॉलेज में सबसे पहले मिले, फर्स्ट नंबर पर उसी को सिलेक्ट करना है और वही कॉलेज मिले हमें। और जो BSTC वाले हैं इनके पास तो बहुत कम दिन बचे हैं, तो उनको तो लगातार तैयारी में जुट जाना चाहिए। अब दूसरा प्रश्न मैं स्क्रीन पर पेश कर देता हूँ। देखो दूसरा प्रश्न जो है आपके सामने ये है कि प्रश्न क्या है साहब, आपसे प्रश्न ये कहना चाहता है कि अच्छा अध्यापक वह है जो, अच्छा अध्यापक कौन होता है ये आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन दे रखा देखो, मेधावी व परिश्रमी हो, अपने विद्यार्थियों से सच्ची लगन रखता रखता हो, सदा जीवन व्यतीत करता हो और अपने विषय में प्रवीण हो। साथियों ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना सभी जने और अपने पास सेव रखना, एग्जाम देने जाओ उससे पहले एक बार इसको रीड करके जरूर जाना। तो अब इसका करेक्ट आंसर क्या होगा मेरे को जल्दी से बताइए आप सभी जने। देखो इसका करेक्ट आंसर जो आता है ना, मैं आपको एक एक ऑप्शन बताता हूँ। पहले आपकी मन में आ रहा होगा कि देखो वो अपने विषय में प्रवीण, प्रवीण का मतलब होता है विद्वान, विद्वान का मतलब होता है विषय का ज्ञाता, मतलब कोई गणित का तो गणित का बहुत ही बड़ा विद्वान है, मतलब मान लो ऐसा मान लेते हैं हम। तो प्रवीण का मतलब क्या होता है, विद्वान होता है। अब नहीं बोलते क्या तू विद्वान बन जाएगा क्या इतना पढ़ रहा है, तो वही विद्वान है मतलब। तो ये आप सोच रहे होंगे ये ऑप्शन लगाने वाले को दो नंबर मिल जाएगा, इसको ध्यान रखना, इसको जीरो नंबर मिलेगा और इसको मिलेगा तीन नंबर, इसको मिलेगा एक नंबर। तो अब आप, आपको कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है आपको सबको पता चल गया होगा, आपको बी ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अध्यापक वह अच्छा होता है जो अपने विद्यार्थी से सच्ची लगन रखता है, वही क्या होता है सबसे अच्छा अध्यापक होता है। तो अब मैं अगले प्रश्न की ओर चलना चाहूँगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना सभी जने। साहब मैं तीसरे प्रश्न की ओर चलता हूँ। देखो तीसरा प्रश्न स्क्रीन पर पेश करता हूँ। तीसरा प्रश्न आपसे कुछ इस प्रकार पूछना चाहता है कि देखो प्रश्न ये है, सभी बच्चों की एक ही समस्या है, मतलब आप आपकी क्लास में मान लो कितने पैंतीस बच्चे हैं या तीस बच्चे हैं मान लो, और तीस ही बच्चे हैं, इनकी एक ही समस्या है, क्या इनको कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही, तो आप उनकी समस्या का समाधान कैसे करेंगे। अब मान लो आपकी क्लास चल रही है, आप टीचर बनने जा रहे हो और आपकी क्लास चल रही है और आप क्लास में खड़े हो और तीस बच्चे, तीस ही बच्चे की एक ही समस्या है कि उनको ये सवाल, मान लो कोई सवाल समझ में नहीं आ रहा है, कोई टॉपिक समझ में नहीं आ रहा, तो आप क्या करेंगे। पहला ऑप्शन है एक एक करके, तो एक एक को समझाएंगे क्या, एक एक पूरी इतनी बड़ी तीस क्लास तीस बच्चों को एक एक करके समझाएंगे, एक एक करके सामूहिक ढंग से, पहले छोटे बच्चों को फिर बड़े बच्चों को। अरे ये तो कोई सवाल नहीं है क्या, बहुत अच्छा सवाल है, ध्यान देना, ऐसा सवाल आता है। तो तीस बच्चे सब उत्तर दे देंगे, इसका क्या आ जाएगा, उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सामूहिक ढंग से। सामूहिक ढंग का मतलब वही हुआ कि तीस ही बच्चों को हम क्लास में वापस दोबारा समझाएंगे। ठीक है कि नहीं है, समझ में आया नहीं आया ये प्रश्न, आराम से समझ में आया होगा। अब चल रहा हूँ मैं चौथे प्रश्न की ओर। देखो चौथा प्रश्न है, स्क्रीन पर आता है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है साहब, आपने पहले देखा भी होगा, ऐसा नहीं है कि नहीं देखा होगा इस दुनिया में, ऐसा तो ये नहीं जो आपने नहीं किया होगा काम।
प्रश्न जो है ये आ गया, देखो जो आपकी सही आलोचना करता है। अब आपको टेंशन ये हो रही गुरुजी ये आलोचना क्या होती है, तो देखो आलोचना जो है ना, आलोचना शब्द का अर्थ होता है क्या सही है और क्या गलत है। मतलब कि आप में क्या क्या तो सही है और क्या क्या गलत है, क्या क्या तो सही है और क्या क्या आप में गलत है, ये दोनों बता दे, ये दोनों बताने वाले की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो अब आप सोच रहे होंगे आलोचना का मतलब ये होता है, ध्यान रखना आलोचना का मतलब कमी या गलत नहीं होता है। आलोचना का मतलब होता है उसमें क्या क्या सही बात है और क्या क्या गलत बात है। तो अगर कोई आपकी सही आलोचना कर रहा है, सही आलोचना का मतलब देखो गलत तो कर ही नहीं रहा वो भी, सही आलोचना कर रहा है, तो आप उसके साथ क्या अपेक्षित मतलब उसके साथ आपका व्यवहार अपेक्षित हो। अपेक्षित का मतलब होता है कि पहले के सापेक्ष उसका व्यवहार अब कैसा होगा। तो अरे सीधी सी बात है, अगर कोई मेरी बड़ाई कर रहा हो, आप खुद सोच लो, अगर मेरी कोई प्रशंसा कर रहा हो तो क्या मैं उसके उसको गुस्सा दिला गुस्सा करूँगा क्या उसके ऊपर? बिल्कुल भी नहीं करूँगा। मैं क्या करूँगा, उसको उसको बिल्कुल भी कुछ नहीं कहूँगा एक मित्र के रूप में। तो उसका व्यवहार, हमारा व्यवहार कैसा हो जाएगा उसके प्रति, तो हमारा व्यवहार जो हो जाएगा उसके एक मित्र के मित्र के रूप में हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो हमारे सही आलोचना कर रहा है और हम उससे मित्रता बना लेंगे कि यार भाई तुम बहुत अच्छा है, ठीक है कि नहीं है। तो अब मैं चलना चाहूँगा किस प्रश्न की ओर, पांचवें प्रश्न की ओर। तो पांचवा प्रश्न सभी के सामने आने वाला है। देखो प्रश्न आ गया है, ये आ गया पांचवा प्रश्न, इसका सभी जने उत्तर देंगे। प्रश्न आपसे कुछ इस प्रकार पूछना चाहता है, एक प्रभावी अध्यापक के लिए, भाई एक प्रभावी अध्यापक का मतलब क्या होता है मैं बता दूं। एक प्रभावी अध्यापक का मतलब जैसे आप अपने विद्यालय में पढ़ते हो और जो टीचर आपको सबसे अच्छा लगता है, अच्छा लगने का मतलब ये हुआ कि जो आपको बहुत अच्छा पढ़ाता हो और आपके मन को भा जाए, उसकी बात हो रही है यहाँ पे, के लिए आवश्यक नहीं मान नहीं आवश्यक नहीं मानते। मतलब एक प्रभावी अध्यापक के लिए क्या आवश्यक नहीं है, तो ध्यान देना, केवल दंड देने वाला हो, केवल विषय को रोचक बनाता हो, सृजनशील हो और उत्तम वक्त वक्ता आएगा या वक्ता हो। तो साथियों ध्यान देना, जो दंड देने वाला होता है ना, वो क्या होता है, एक प्रभावी अध्यापक नहीं हो सकता है। वो बात बात पे बच्चों की पिटाई कर दे, बच्चों को क्लास से बाहर निकाल दे और आराम से बच्चों को इतना बुरा मारे, इतना बुरा मारे कि वो दस दिन तक तो स्कूल में फिर इधर उधर भटके ही नहीं स्कूल के आसपास में, तो वो अध्यापक अच्छा नहीं होता है। तो इसलिए नेगेटिव पॉइंट को सारे को हटा देता है। और अब तो हमारे जो शिक्षा के नियम आ गए, ये भी आ गया कि अध्यापक बालक को मार नहीं सकता है, डंडे से या हाथ से मार नहीं सकता है, ये नियम भी आ गए हैं देखो अब तो। अब मैं अगले प्रश्न की ओर चलना चाहता हूँ। देखो छठा प्रश्न जो है स्क्रीन पर पेश कर देते हैं। देखो साहब, अच्छा प्रश्न भी अच्छा खासा प्रश्न है। ये प्रश्न आपसे यही पूछना चाहता है कि साहब प्रभावी संप्रेषण, वो गुरुजी संप्रेषण का मतलब क्या होता है पहले तो ये बता दो। किसी के मन में आ रहा हो गुरुजी हमने तो संप्रेषण है इसका मतलब पता नहीं है, हम तो नए नए हैं, अभी बारहवीं पास करके आए हैं। तो संप्रेषण का मतलब होता है जैसे कि अभी मैं बोल रहा हूँ और आप सुन रहे हो, ठीक है कि नहीं। हम क्लास में बैठे, मान लो यहाँ पे एक क्लास लग रही है, ये क्लास में आप सब बैठते थे, सबको पता होगी यहाँ पे आपका टीचर खड़ा है और आप यहाँ पे ये बैठे हो सब बच्चे, ये बहुत सारे बच्चे बैठे, देखो ये छोटे छोटे बच्चे बैठे हैं ना ये। अब इनमें से क्या ये टीचर बोल रहा है कि देखो सभी जने कॉपी निकाल लो, तो अब आप क्या कॉपी तो निकालोगे, ऐसा तो है नहीं कि आप कोई और दूसरी चीज़ तो नहीं निकालोगे ना, कॉपी निकालोगे। तो ये होता है संप्रेषण। मतलब संप्रेषण का मतलब ये होता है कि एक दूसरे से हम जो बातचीत जो करते हैं ना, इसी को हम मनोविज्ञान की भाषा में संप्रेषण कहते हैं। मतलब इसको सामान्य भाषा में क्या समझेंगे हम, बातचीत। समझ में आया नहीं आया? इसका सामान्य अर्थ क्या हो जाएगा, बातचीत। तो एक ध्यान रखना, प्रभावी का मतलब होता है बहुत ही अच्छी, मतलब एक ऊंची, ऊंची कह सकते हो आप। तो ध्यान देना, एक प्रभावी संप्रेषण संभव हो सकता है। तो किसके कैसे हो सकता है ये, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान देना ऑप्शन नंबर पहला। श्रोता का मतलब होता है जी सुनने वाला। तो श्रोता के स्तर को जान के, श्रोता जो है श्रोता के स्तर को जान कर ही हम एक प्रभावी संप्रेषण कर, कर सकते हैं। अब आप श्रोता के स्तर को कैसे, जैसे अब मान लो अगर मैं आपको हिंदी में अभी बोल रहा हूँ और आपको इंग्लिश बिल्कुल भी नहीं आती, या फिर इंग्लिश आती होगी, चलो आपको मैं बोल दूँ आपको फ्रेंच बिल्कुल भी नहीं आती, फ्रेंच भाषा है, फ्रेंच भाषा आपको बिल्कुल नहीं आती, अब मैं यहाँ पे फ्रेंच में चपड़ चपड़ करने लग जाऊँ तो बताओ क्या आप इस समझ पाओगे उसको? नहीं समझ पाओगे। तो वहाँ पे हमारा संप्रेषण सही नहीं होगा। और यही फ्रेंच जिस देश में बोली जाती है वहाँ पे मैं जाके अगर बोलता हूँ तो बिल्कुल समझ पाएंगे। तो वही होता है संप्रेषण का मतलब होता है हमारी आपसी बातचीत जो होती है ना, वो होती है श्रोता के स्तर को जानकर। अब मैं चलना चाहूँगा सातवें प्रश्न की ओर। सातवां प्रश्न स्क्रीन पर पेश करता हूँ मैं। देखो सातवां प्रश्न आ चुका है स्क्रीन पर। ये कहना चाहता है साहब नैतिक शिक्षा का उत्तरदायित्व होना चाहिए। अच्छा नैतिक शिक्षा क्या होती है गुरुजी? नैतिक शिक्षा ये होती है, देखो ऐसी शिक्षा जो हमारे समाज में मान्य हो। अब आप बोल रहे हो गुरुजी ये क्या बात हुई, तो ये बात ये हुई कि जो हमारे समाज ने नियम बना रखे ना, जैसे कि समाज ने क्या क्या नियम बना रखे, हमारे समाज ने नियम बना रखे कि हमें बड़ों को नमस्कार करना चाहिए, बड़ों का आदर करना चाहिए, बड़ों का कहना मानना चाहिए, और हमें अपशब्दों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, गाली गलौज नहीं करनी चाहिए, चोरी नहीं करनी चाहिए। ये हमारे समाज ने सब नियम बना रखे। यदि हम इन समाज को ये भी नियम है ना, इन नियम को हम मान रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, हम नैतिक नैतिक शिक्षा हमारे अंदर है, नैतिक गुण हमारे अंदर हैं और हम इनका विरोध कर रहे हैं, मतलब हम इनको इनको नहीं मान रहे। जैसे हम बड़ों का आदर नहीं कर रहे हैं, जैसे मान लो बड़े का नाम है क्या, रामलाल है, और हम उसको बोल रहे हैं रामुड़ा इधर आ, तो अब देखो ये नैतिक गुण नहीं हुआ ना, आप सबको पता है ना। तो यही होता है। देखो नैतिकता का समझ में आ गया होगा आपको, उत्तरदायित्व होता है तो ये विद्यालय के ऊपर निर्भर करता है। ध्यान रखना, आपने अच्छे से देखा होगा, ये गाँव में आप अक्सर देखते होंगे कि वो बच्चे जो स्कूल में गए हैं और कम से कम उसने दसवीं कक्षा भी पास की है, दसवीं बारहवीं तक पढ़े हैं, तो उनकी बोलने की स्टाइल और एक जो बिल्कुल गांव में बेचारा पैदा होते ही बकरियों में जाता था और बकरियां चरा के वापस घर आ जाता था, उस, उसके बोलने की स्टाइल में रात दिन का अंतर होगा। अंतर क्यों होगा? क्योंकि बेचारा जो उसने जंगल देखा और बकरियों को देखा, इसके अलावा उसने कुछ अपने जीवन में देखा ही नहीं, तो वो क्या गाली गलौज करता रहेगा, उसके बाद बात में उसके अपशब्द निकलते रहेंगे, उसको पता ही नहीं रहेगा मैं क्या बोल रहा हूँ। जबकि एक पढ़ा लिखा व्यक्ति होता है ना, हर चीज़ को वो समझ के बोलता है और हर चीज़ को मतलब एक शेड्यूल के हिसाब से, मतलब क्रमबद्ध के हिसाब से बोलता है वो। तो नैतिक जो नैतिक शिक्षा होती है ना, इसका उत्तरदायित्व पूरा पूरा किसको जाता है, तो उत्तरदायित्व स्कूल को जाता है। अब मैं चलना चाहूँगा अगले प्रश्न की ओर। आठवां प्रश्न स्क्रीन पर पेश करता हूँ मैं। ये आ गया देखो आठवां प्रश्न। साहब आठवां प्रश्न आपसे कुछ इस प्रकार से भी है कि जो देखो छोटे छोटे बच्चे हैं बेचारे, जिनको अभी पालने में झूलना चाहिए, वो बच्चे स्कूल जा रहे हैं, तो उसी के ऊपर लिया गया प्रश्न है। देखो प्रश्न ये पूछना चाहता है आपसे, छोटे बच्चों की शिक्षा, भाई छोटे बच्चे हैं, छोटे बच्चों की शिक्षा देना जरूरी है, परंतु उनके ऊपर किस प्रकार का बोझ अपेक्षित नहीं है। अपेक्षित का मतलब मैंने बता दिया ना आपको कि सापेक्ष। अब साथियों आपने अभी गांव में तो ऐसा नहीं है, देखो गांव में थोड़ा इसका सरकारी स्कूलों में ऐसा नियम कम है, लेकिन आप शहर में जाओगे और प्राइवेट में देखना, प्राइवेट स्कूल में जो बच्चे पढ़ते हैं ना बेचारे, इतनी सारी बुकें उनके पीछे रहेगी कि बच्चा बेचारा कब पीछे गिर जाए, कब मतलब पीछे गिर जाए पूरा, मतलब ऐसा मतलब बुजुर्ग व्यक्ति होता है ना, देखो बच्चे कैसे होने चाहिए, बच्चे ऐसे होने चाहिए, लेकिन वो बच्चा कैसे होके जाता है, देखो ऐसे होके जाता है, उसकी गर्दन तो ऐसे रहती है आगे, यहाँ पे इतना बड़ा बैग लटका हुआ पीछे, बेचारा इस बोझ के तले ही दब जाता है बच्चा, तो ऐसे करके जाता है बच्चा। तो इसलिए वहाँ पे कहा गया है, ध्यान देना। अब ये इतनी सारी बुकें क्या क्या लेके जाता है कि साहब दो दो, एक तो हमारी स्कूल की कॉपी अलग होती है, गृह कार्य की कॉपी अलग होती है, अब उसकी बुक अलग है, और हमारे कुल सब्जेक्ट मान लो आठ दस सब्जेक्ट होते हैं तो कितनी कॉपियाँ हो जाएगी और कितनी बुकें हो जाएगी। तो बच्चा बेचारा इस बोझ तले क्या कर रहा था, दबे जा रहा था। तो फिर क्या हुआ कि छोटे छोटे बच्चों को शिक्षा देना जरूरी है, लेकिन उनके ऊपर बोझ नहीं होना चाहिए। ध्यान रखना उनके ऊपर किसका बोझ नहीं होना चाहिए, इसका जल्दी से बता दीजिए मुझे आंसर। तो उसके ऊपर ध्यान देना, गृह कार्य का बोझ नहीं होना चाहिए। गृह कार्य का मतलब देखो साथ, गृह कार्य का मतलब क्या होता है, छोटे छोटे बच्चे क्या करते हैं, जैसे भी हम उनको गृह कार्य देते हैं ना, तो वो क्या करते हैं, ऐसा ऐसे ही फोटो कॉपी करके बुक से छाप लेंगे बस, नहीं तो उसको कुछ समझेंगे ना कुछ गाइड से या बुक से क्या करेंगे, छाप लेंगे, तो वो नहीं होना चाहिए। अब मैं साहब चलना चाहूँगा नवे प्रश्न की ओर। नवा प्रश्न आता है, देखो पेश कर देता हूँ मैं नवा प्रश्न। ये आपसे ये पूछना चाहता है, जब आपके छात्र उन्नति करते हैं तो आप महसूस करेंगे। उन्नति का मतलब सीधा है साहब, आपके द्वारा पढ़ाए गए विद्यार्थी अगर नौकरी लग जाते हैं या बड़ा कोई व्यवसाय बना लेते हैं, उन्नति करते हैं, मतलब वो बहुत अच्छी पर आगे जाके आईएएस बन जाते हैं, जिला कलेक्टर बन जाते हैं या फिर तहसीलदार वगैरह बन जाते हैं, तो आपको क्या होगा, मतलब उन्नति कर रहे हो तो आप क्या करेंगे? तो प्रसन्नता की भावना, ईर्ष्या की भावना, आत्मग्लानि की भावना। तो ध्यान देना साथियों, ईर्ष्या वाला जीरो नंबर, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर। तो कौन सा ऑप्शन आ जाएगा इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ए ऑप्शन, आत्मसंतोष की भावना। मतलब आपको गर्व होगा कि यार हमने कुछ अच्छा तो किया पृथ्वी पे आके, इस पृथ्वी पे आके, इस भूतल पे आके हमने कुछ तो किया, पागलों के जैसे तो नहीं घूमे इस पृथ्वी पे। तो आज का जो प्रश्न आता है दसवां प्रश्न, दसवां प्रश्न मैं स्क्रीन पर पेश करता हूँ। देखो वो दसवां प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है ये प्रश्न? प्रश्न ये है साहब, ध्यान देना, शिक्षा के प्रचार एवं प्रसार से, शिक्षा का प्रचार एवं प्रसार से क्या होता है? लोकतंत्र मजबूत होता है, अंधविश्वासों में कमी आती है, आर्थिक विकास की दर बढ़ती है, ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? आप सबको आराम से दिखाई दे रहा होगा। बिल्कुल साथियों, इसका करेक्ट आंसर जो होगा ध्यान रखना, लोकतंत्र का मतलब होता है हमारा जो हमारी देश की जो व्यवस्था है, हमारे देश की व्यवस्था को चलाने वाला जो है ये लोकतंत्र, ये मजबूत होगा, बिल्कुल होगा शिक्षा के प्रचार और प्रसार से। अंधविश्वास में कमी आएगी। अंधविश्वास का मतलब ये होता है, देखो जैसे अभी गाँव में बहुत सारी मान्यता है कि तुम ये करेगा तो तेरे को ये लग जाएगा, भूत लग जाएगा, डाकन लग जाएगी तेरे को, और पता नहीं कौन कौन सी तेरे को नज़र लग जाएगी, तेरा व्यवसाय गिर जाएगा, तेरा ये हो जाएगा। मतलब जब से ये जो बहुत से अंधविश्वास है ना, इनमें आप अगर शिक्षित हो जाओगे ना, इनमें कमी आ जाएगी। अब अगले आर्थिक विकास, बिल्कुल आर्थिक विकास, आप एक एक अनपढ़ व्यक्ति है जो खेती करके मान लो सालाना दो लाख रुपए कमा रहा है ना, तो वही पढ़ा लिखा व्यक्ति अगर उसमें थोड़ा भेजा है ना, दिमाग है उसमें, तो दस से बीस लाख रुपए आराम से कमा सकता है पढ़ा लिखा व्यक्ति, उसी क्षेत्र में, उसी खेती में, उसी स, उसी व्यवसाय में, उसी साधनों में। तो ये थी साथ आज की कितनी, ये इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। ये आज के थे दस प्रश्न। साथ ही मैं प्रश्न बढ़ाऊँ नहीं बढ़ाऊँ, आपने तो कुछ कमेंट किया ही नहीं, केवल एक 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 बच्चे का कमेंट आया था कि सर प्रश्न को बढ़ा दो, तो हम बिल्कुल आपकी बात का मानकर बढ़ा देंगे, लेकिन आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। देखो एक एक भी जना शेयर करेगा ना, अगर मान लो एक व्यक्ति है और वो अपने दस मित्र के साथ भी शेयर करेगा, उसको कॉल करके भी बोलेगा कि यार धाकड़ साइंस क्लासेज हमारे शिक्षण अभिरुचि, रीजनिंग, हमारी हिंदी है, जीके, rajasthan जीके, rajasthan जीके के हमारे एस एल सर बहुत एक्सपर्ट हैं और आपको बहुत अच्छे से समझाते होंगे वो, उम्मीद है मेरे को बहुत अच्छे से समझाते होंगे। तो एक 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 मित्र अगर दस मित्र को भी शेयर करता है ना, तो आराम से सौ मित्र की कितने के पास में देंगे, तो एक हज़ार के पास आराम से पहुँचा देंगे। तो साथियों आप इसको शेयर जरूर करें और आप आराम से फ़ोन करके व्हाट्सएप पर आराम से बोल सकते हो यार कि आप तैयारी कर रहे हो तो आराम से हमारे धाकड़ साइंस क्लास की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करो। तो साथ में मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आप शेयर ज़रूर करना इसको, और शेयर ज़रूर करोगे पूरी उम्मीद भी है मेरे को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए और आपके BSTC का एग्जाम सिर पे हैं तो इसको ध्यान में रख के तैयारी करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय सिया राम।